हौल तो आपने देखा है वो क्रिस्मस वाले वीडियो में दिखाया था डेली व्लॉग्स में डाल को ज्यादा एकदम बढ़कती हुई नहीं बनाना आपको डाल जो है वो सिंपल अच्छी लगती है मेरे एक्सपीरियेंस से मैं कोई कुछ नहीं किया नमस्कार दोसतों तो राजовые यह ब्राजील वाले में एक बार फिर से आप सभी का हार्ठी जुए यह यहां जो मैं औरी प्यारे भाईयों आज हम लोग दिनर बनाने वाले हैं दिनर में क्या बनने वाले हैं तो बहुत बढ़िया दाल फ्राई करने वाला हूं मैं तो मैं कैसे करता हूं फ्राई वो मैं बताऊंगा आपको बहुत सिंपल है वो प्रोसेस ठीक है तो आज मैंने क्या किया आज मैंने कुछ खास नहीं कि पर क्या हो गया कि देखा तो बहुत पारिश होने लगी तो फिर मैं थोड़ा अच्छा लगना कि वह एच्छा हुआ नहीं गया तो कई बार का होता है कभी intuition होता है ना आपको कभी मन नहीं करता तो सच में नहीं करना चीओ काम क्योंकि वह कहीं नहीं से आपको संकेट किसमार्ट सिगनल ब्लागा ठीक है तो अगर मैं चला भी जाता तो कोई फायदा नौत कि अभी फारिष बन्दफ गई है अभी तो शाम है तो बस ऐसे हैं यहां की लाइट जला सकते हैं बिना जला यह भी वैसे काम चल जाएगा ठीक है तो यह है अपना किचिन सुईट किचिन ठीक है यहां से भी बाहर का जो है वह व्यू दिखता है कि यहां सब्चはは गुदिकता है तो हम यहां पर आ गया है मैं ञाइट जला लेता हॐं थाकि थोड़ा उझाला हो जाएगा तो हम मैं जला ली अभी बैटर दिखेंक यह थेटर तो दोस्तों मैं आपको दाल दिखा देता हूं कौन सी बनाने वाप यह वाले जो डाल है न कहा आ लिखा हुआ है हाँ पे यह समझ लो कि मसूर की दाल अपनी और यहां पर यही मिलती है सूपर मार्केट में इसके अलाव़क कोई दाल नहीं मिलती अगर आपको कोई और जो है वो त्राय करनी है कि मिल जाए हमें मूंकी पीडी वालिया कोई भी तो आप एक नजर मार सकते हो क तो नेचुरल प्रोडक्स का स्टॉर है वहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग तरी के प्रोड़क्त मिलते हैं तो उसमें डाल मिल सकती है को ठीक है बेसन वहीं पर मिलता है तो वहाँ पर आप जा सकते हो अगर आप साउंड पाव्लों तो बहुत सारी जो है नेचुरल फौहां पर आपको दुआर की दाल भी जाएगी एक बर साउड़ से मैंने मंगाई थी ठीक तो शाउ पाउलो में जोना सेरिया लिस्ट करके है एक सेरियल करके एक है तो ऐसी पहुत सारी ऑन-लाइन भी देते हैं तो है मंगा सकते हैं अभी को खिलार हमारे अबना लेंगे मैं क्या करता हूं जब भी खाना बना रहा हूं तो यह आज डिनर होगे अकल सुबह शाम होगी है ना तो एक दो दिन के दो दिन के लिए बना लेता हूं है ना फ्रिज में उसको अच्छे रख दो नहीं तो बार-बार वह बैडेक होता है फिर यह हो जाता है रोज कुकिंग ठोड़ी करता बैठेगा तो ऐसा होता है दोस्तों अभी हम इसको निकाल लेंगे और फिर आपको दिखा तो दोस्तों यह देख सकते हैं डाल जो हमारी ध दालना बहुत ज़्यादा पानी से मत भर दैना उसको ठीक है अभी हम इसको जो है बंद करेंगे और बस उसको चला देंगे फिर हम दाल पघारने की प्रिप्रेशन करेंगे तो दोस्तों कुकर हमने लगा दिया है और अभी हम टाइम देख लेते कितना हुआ है कि टाइम ज जो है आपको पता है ज़्यादा डेले नहीं करता अभी मैं आपको दिखाता हूं मैं क्या चीजें इस्तमाल करने वाल हूं इसको बघारने के लिए तो दोस्तों आप यह देख सकते हैं एक प्याज है और टुमैटो प्यूरी है और यह है ठीक है तो हम यह तीन चीजें यूज करेंगे इसको बघारने में और थोड़े बहुत मसाले डालेंगे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है बिलकुल सिंपल वेस है मैं इसको जो है फ् प्याज काटने है तो दोस्तों हमने प्याज डाल दिया है और यह भी बस अल्मोस्स होने ही वाला है ठीक है यह थोड़ा जब हो जाएगा तो हम बस इसको डालने वाला है यह जो दिख रहा है आपको ओके लैस्टों को तो दोस्तों देख सकते हो कि सेम प्रोसेस है जब थोड़ी प्याज जो है वो सिक गई तो मैंने इसमें टॉमाटो प्यूरी डाल दी बस फर्क इतना है कि जो प्याज है वो पिसी हुई नहीं है मसाला नहीं है प्याज का पिसा हुआ ठीक है काट के डाला है और यह बहुत स प्रोसेस से बना सकते हो बहुत टेस्टी बनेगी ओके तो अभी मैं आपको पूरा करके दिखाऊंगा बनाके अभी इसको हमें थोड़ा जो है चलाना है ताकि यह जो है टुमाटो प्यूरी भी जो है वो पक जाए तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि वो जो टुमाटो प्यूरी थी वो कितनी अच्छी तरीगे से पख चुकी है इसमें सिर्फ मसाला डालना है और जो हमारी जो डाल है वो यहां पर बहुत बढ़ी हो चुकी है उसको डालना है और मेरे पहरे भाईयों भानों मैंने यहां पर राइस भी रखती है मैंने अभी काफी सारा काम किया और इसकी मुझे गैस जो है वो बंद करनी पड़ी थी अभी चलाई है क्योंकि वो जो है डाल जो है वो उसका कुकर ठंडा हो रहा था फिर मैंने का इसको बंद कर दो नहीं तो जलने लगेगा तो दोस्तों आप यह देख सकते हो हमने डाल डाल दी है ओके और ताल जो थी वो बहुत गाड़ी थी उसमें पानी नहीं था तो उपर से अभी अपने पानी भी डाला है तो ऐसा है अभी हमें इसमें और पानी डालना पड़ेगा कुछ जादे ही बन गई लेकिन ठीक है अच्छी बात है इसमें म मज़ा नहीं आता है अभी हम इसमें थोड़ा सा और पानी डालेंगे तो यह बन रही है हमारी दाल इसको थोड़ा सा उबाल देना एक आतो बार उबाल आ तब तक हमें इसको छोड़ाना और बढ़िया है एकदम यह आप देख सकते हैं बहुत पतली भी नहीं है बहुत गाड़ी भी नहीं एकदम परिफेक्ट बनी जांवल का यह दीम ही छोड़ दिया इसको बढ़ा दिया तो मेरे प्यारे भाईयों बहनों हमारी बहुत टेस्टी कि दाल रेडी है बहुत ही बढ़िया टेस्ट मैंने अल्रेडी टेस्ट करें मसाला ना डालने से टेस्ट जो है वह बहुत ज्यादा बैटर था ठीक है अभी यहां पर देख सकते हमारी प्लेट रेडी है यह प्लेट को हम लेके जाएंगे अभी बाहर में प्यारे भारियों हमारी यहां की तो हॉल तो आप लोगों ने देखे ही है मेरा मैंने एक बार दिखाया था आपको ठीक है तो अभी हम आपको यह टेस्ट करके बताएंगे कि कैसा टेस्ट है भाई इसका यह देख सकते हो आप ओके अभी मैं इसको खाऊँगा तेज बहुत गजब है नमक मिर्च और हल्दी तीन चीज़ें डालना गरम मसाला डाल दोगे न तो मज़ा नहीं है गरम मसाला जो है वो मतर पनीर छोले और इन सब चीज़ों में अच्छी लगती है यह राजमा डाल को न ज्यादा एकदम बढ़कती हुई नहीं बनाना आपको डाल जो है वो सिंपल अच्छी लगती है मेरा एक्सपीरियेंस है मैं कोई कुकिंग का कोर्स वोर्स कुछ नहीं किया सब मैं बनाते बनाते सीखा हूं ठीक है तो यह है हम आपको और खाके दिख देखाता हूं हॉल का हॉल तो आपने देखा है वो क्रिस्मस वाले वीडियो में दिखाया था डेली व्लॉग में ओके तो दोस्तों यह व्लॉग कैसा लगा आपको आज हमने दाल बनाना सिखाए आपको डाल बनाई और आपको दिखा दी ट्राय जरूर करना बहुत आपने वाद जय हिंद भारत माता की जय बंदे मातरम